तो hello and welcome to my channel R A trick में। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि PhonePe का transaction history delete kaise kare. दोस्तों इससे पहले आपने काफ़ी सारे वीडियो देखे होंगे, लेकिन दोस्तों आपको कोई भी जेन्युइन ट्रिक नहीं बताता है। लेकिन दोस्तों मैं आपको जेन्युइन ट्रिक बताऊंगा और 100% वर्किंग ट्रिक के साथ मैं अपना PhonePe का transaction history delete करके दिखाऊंगा। तो दोस्तों सबसे पहले मैं यहाँ पर PhonePe को ओपन कर लेता हूँ और आपको मैं अपना transaction history दिखा देता हूं। तो दोस्तों यहां पर देख सकते हैं मैं यहां पर PhonePe को ओपन कर लिया हूं एंड यहां पर दोस्तों मैं हिस्ट्री पर क्लिक करता हूं। तो यहां पर दोस्तों देख सकते हैं काफ़ी सारे यहां पर transaction history है, देख सकते हैं। और दोस्तों काफ़ी सारे transaction history को मैं डिलीट भी कर लिया हूं और सभी transaction history को मैं आपको डिलीट करके दिखाऊंगा 200% वर्किंग ट्रिक के साथ। तो दोस्तों PhonePe का transaction history delete करने के लिए सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर हमें क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना है और क्रोम ब्राउज़र ओपन करने के बाद दोस्तों सिंपल सा यहाँ पर हम सर्च बॉक्स पर क्लिक करेंगे और सर्च बॉक्स पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर हम टाइप कर देंगे PhonePe, इस तरीके से टाइप करेंगे। और PhonePe टाइप करने के बाद दोस्तों यहाँ पर हम टाइप कर देंगे वर्जन, इस तरीके से टाइप करेंगे। वर्जन टाइप करने के बाद दोस्तों यहाँ पर हम टाइप करेंगे 24.01, इस तरीके से यहाँ पर हम टाइप करेंगे। उसके बाद फिर से पॉइंट डालेंगे और पॉइंट डालने के बाद फिर से यहाँ पर डालेंगे 10.6, इस तरीके से डालेंगे। और इतना टाइप करने के बाद दोस्तों यहाँ पर हम टाइप कर देंगे अपडेट, इस तरीके से टाइप करेंगे। और टाइप करने के बाद दोस्तों यहाँ पर हम सर्च करेंगे और सर्च करने के बाद दोस्तों यहाँ पर नीचे आएंगे और नीचे आएंगे तो यहाँ पर हम देखेंगे तो यहाँ पर मिलेगा PhonePe। तो दोस्तों यहाँ पर हमें PhonePe पर क्लिक करना है और PhonePe पर क्लिक करने के बाद दोस्तों ये रीडायरेक्ट करेगा हमारे गूगल प्ले स्टोर में। अगर हमारा PhonePe अपडेट नहीं रहेगा तो यहाँ पर अपडेट का ऑप्शन आएगा। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर हम अपडेट करेंगे। तो दोस्तों फटाफट से यहाँ पर मैं अपडेट कर लेता हूँ और आपको मैं स्टेप बाय स्टेप करके लाइव प्रूफ के साथ दिखा देता हूँ कि PhonePe का transaction history kaise delete करते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं मैं अपडेट कर चुका हूँ। अब दोस्तों यहाँ पर मैं ओपन करता हूँ तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं मैं अपडेट कर लिया हूँ। अब दोस्तों मैं आपको डिलीट करने का प्रोसेस बता देता हूँ। तो PhonePe का transaction history delete करने के लिए यहाँ पर हमें हिस्ट्री पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं 7 नवंबर 2022 में यहाँ पर transaction history है, देख सकते हैं। और सभी नवंबर का मैं transaction history delete करके आपको दिखाऊंगा। यहाँ पर हम देखेंगे तो सबसे टॉप में यहाँ पर हमें एक फिल्टर का ऑप्शन मिलेगा। तो अब दोस्तों यहाँ पर हम फिल्टर पर क्लिक करेंगे और फिल्टर पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर ऑल टू ऑल यहाँ पर डेट देखने को मिलेगा, देख सकते हैं। तो जितना दिन का PhonePe transaction history हम डिलीट करना चाहते हैं वो डेट यहाँ पर हम चूज करेंगे। तो जैसे कि दोस्तों हमें नवंबर 2022 का transaction history delete करना है, तो इसके लिए दोस्तों यहाँ पर मैं नवंबर पर सेलेक्ट करता हूँ। तो अब दोस्तों यहाँ पर हम क्लियर ऑल पर क्लिक करेंगे और क्लियर ऑल पर क्लिक करने के बाद दोस्तों ये transaction history हमारा डिलीट हो जाएगा। चलिए दोस्तों यहाँ से मैं बैक करता हूँ और आपको मैं दिखाता हूँ कि मेरा transaction history delete हुआ है कि नहीं। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं मैं यहाँ पर बैक आ चुका हूँ एंड यहाँ पर दोस्तों मैं यहाँ पर नीचे आता हूँ और यहाँ पर मैं आपको नवंबर का transaction history दिखाता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं ऑल टू ऑल मेरा नवंबर का transaction history delete हो चुका है और ये हिस्ट्री दिसंबर का देख सकते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों हम PhonePe का transaction history delete कर सकते हैं।